असलाम वालेकूम, विल्कम तू माई चानल, पेस फिंस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंस और फैमली में मेरे वीडियो को शेर कीजिए, और दुआ हो में मुझे याद रखे, आज मैं आप लोग के लिए देखे, दमके रोट की रेसिपी लेकर आयो, वीखे लाहिए, आप लोग भी जारू ट्रॉट कीजिए, डमके रोट बनाने के लिए देखे, मैं निरेंस निकाल दिया है, बैकरी स्टाइल दमके रोट बनाने के लिए देखे, मैंने इसमें कुछे सिक्रेट इंग्रेदियेंस भी आज की है, आप लोग पूरा वीडियो काजू लिए वन कप खोप्रा स्मॉन पीसिस में कटकर लिया है यह हाफ कप किश्मिश लिए बिष्टा हाफ कप और पादाम हाफ कप लिया है और बेकिन पाउडरी और बेकिन सूडा है मैंने इस दाले से हमारे रोट अच्छे फ्लॉफी बनके रेडी हो जाएंगे और मैंने यह बिल्कुल परफेक्ट में लिया है मैंने आप लोग भी सेम इसी मेजरमेंस में पलीजिए ताकि हमारे डोट बहुत ही क्रिस्पी और सॉफ्ट बने और जो हमारे सीग्रेट इंग्रेडियंस है वह है जैफल जावित्री और इलाची जैफल हमें जैफल लेना है इसे पीज पॉडर बना लिएना है और मैं हमारे ड्राइफ रूट ग्रेंडर में दरदरा पीस लोगी आप चाहे तो इसे कट करके भी दाल सकते हैं और देखिए मैंने ड्राइफ रूट्स को अच्छे से दरदरा पीस लिया है ऐसे दालने से और भी ज्यादा टेस्टी बनेंगे हमारे रोट अब हम रोट बनाने के लिए आटा रेडी कर लेंगे देखिए मैंने आदा किलो ने दिकाटा आट कर लिया है और पव किलो रवा ल अब चाहे तो तो दाल देंगे तो हमारे रूट क्रिस्पी बहुत ज्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे साफ नहीं मनें और ये इंग्रेडियंट समी इजिन आठ करsti मैंने ने चैफंडरी एंधास आपमें मैं ऐज चे समेस्ट आ इंड़रा है और हमारे सीक्रेटत इंडरे ब ये नॉर्मल मीठा बनेंगे हमारा रोट इसी मेजरम profiles में साथ है और बनने में वह भी दिलिशुस बनेंगा अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें बेकिंग पाउडर आड़ करेंगे वन फॉल स्पून बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा वन फॉल स्पून आड़ करना है इसमें और ये घी आड़ कर लेंगे हम वै कि पाउडर रे टैकिंग सॉरणने से हमारे रोट अच्छे पलफी बनके रिडि हो جाएंगे इसे अच्छे मिक्स कर लेंगे और हम दूट दालके इसे थोड़ा थोड़ा दोट दालके अच्छे से गून लेंगे सॉफ्ट होने तक जैसे हम रोटी का आटा बिगाते है वैसे हमें इसे गुलना है अच्छा सॉफ्ट गुल के रिडी करना है इसे देखें इसे थोड़ा-थोड़ा दूदाट करके मैं इसे गुलते जा रही हूं और अल्मस्ट हमारा आटा गुल किया है हमें अच्छे से सॉफ्ट गुलना है इसे देखें माशालला और मोस्त हमारा आठा अच्छे से गुल चुका है और अच्छा सॉफ्ट भी हो चुका है देखें माशालला हमारा रोट आठा अच्छे से सेट हो गया है अभी मैं इसे वन्हार के लिए धांकर रख दूंगी के वनहार के बाद माशाओ लाहारा ऐचाहाए से उफ्ट और सण फोगया है अभी हम इसी के देंगे और रोट बना लीनिया हमारे क्रें दिए मैंने इह पूण बेलना है मैं थोड़ी सी खुश्की लगा कि अच्छाव में रिहां में से अच्छा й को कर्टॉरि के हवच से शेप cité रही हूं रौंद शेप में बना रही हूं अप छाया तो से कुंसा भी शेपब दे सकते हैं भी ही हार्ट शेप में बना सकते हैं विदि यह माशारा पर्फेक्द में साइब हैं एक अचाए होरोघ लोन गयी अचीऱ गर लोंगाई we जाए तो उसे हाथकर शेप में भी बना सकते हैं। देखें खुश्की लगा के हमें अच्छी से बेलना है। खुश्की नहीं लगाएगे तो यह चिपक जाएगा हमारे बेलन को। तोड़ी थोड़ी खुश्की लगा के अच्छे से बेल लेंगे। और देखे माशाला मैंने सारे रोट ऐसे ही बना के रेडी कर दी है पॉफेक्ट शेप में बने है और मैं इसे बादाम से गानिश कर रही हूँ अच्छे से प्रेस करके बादाम हमें इस पे लगाना है माशाला देखे टोटल 26 हमारे रोट बनके रेडी हो गया है मैं इसे बैक सेट करना है नहीं तो एक दूसरे को लग जाएंगे इसे मैं बैकरी में सेखने के लिए दे रही हूं इसलिए अच्छे से हमें एहतियात से इसे देना होगा इसे घर में सेखेंगे तो इतने अच्छा पॉफेक्ट बैकरी स्टाइल नहीं बनेगा इसे बैकरी में सेखने के ल आप लोग भी सेम इसी में तर्स में मनाएए थैंक्स फॉर वाचिंग, अल्लाहाफिज मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, बैल आइक उन को जरूर प्रेस केजिए